नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है JPnursingguider। मेरा नाम है प्रेश शर्मा। जैसे हमने वादा किया था आप लोगों से कि हम part2 ज़रूर लाएंगे और वो हम ले आए हैं। अगर part 1 आपने ना देखा हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, आप जाके देख सकते हैं। और दोस्तों नॉन नर्सिंग पार्ट की भी वीडियो आज हम दोपहर में ले आएंगे, आप उसको भी देख सकते हैं। बेल आइकन पे प्रेस कर देना जिससे कि आप हमारे लेटेस्ट वीडियो को देख सकें, और सब्सक्राइब तो ज़रूर कीजिएगा। शुरू करते हैं अब क्वेश्चन सेशन अपना। क्वेश्चन नंबर 1 जो था हमारा, yeast is a type of. हम सबको पता है यीस्ट क्या है, एक फंगी का टाइप है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, what is not a component of quality CPR. जब सीपीआर की बात करें दोस्तों, याद रखना तीन C A B, compression, airway and breathing, यही मेन कंपोनेंट्स होते हैं आपके सीपीआर के। इसमें जो चौथा ऑप्शन होता है वो not a component में आ जाएगा। चलिए question number next, ABG is collected from arterial blood gas. ABG जो होता है वो कहाँ से, जब नाम ही आर्टरी आते हैं तो हम आर्टरी से उसको कलेक्ट करते हैं। और ध्यान रखिए ना, मोस्ट कॉमन साइट इसकी रेडियल आर्टरी होती है। हम फेमोरल आर्टरी से भी ले सकते हैं एबीजी, बट मोस्ट कॉमन की जब बात आती है तो रेडियल आर्टरी उसमें इंक्लूड होती है। चलिए next question, diabetic ketoacidosis signs are except. Except की बात की जाए तो डायबिटिक कीटोएसिडोसिस के मैं साइंस आपको बता दूं तो कीटोन बॉडीज यूरिन में प्रेजेंट रहती हैं, कॉस्मोल रेस्पिरेशन होता है, फ्रूटी स्मेल रहती है, डिहाइड्रेशन के जितने भी साइन एंड सिम्टम्स होते हैं वो आते हैं, ग्लूकोज जो होता है 300 एम जी पर डी एल से जो ब्लड ग्लूकोज लेवल होता है बढ़ जाता है, और इलेक्ट्रोलाइट्स इंबैलेंस मतलब हाइपरकैलेमिया पेशेंट में शो होता है। इसके अलावा जो भी साइन एंड सिम्टम्स आंसर में दिए होते हैं वो एक्सेप्ट में आते हैं। चलिए next question, peptic ulcer cause by. Peptic ulcer हम सबको पता है कि एच पाइलोरी मतलब हेलिकोबैक्टर पाइलोरी की वजह से पेप्टिक अल्सर मोस्ट कॉमनली होता है। Next question, which of the following is not a diagnostic test. Diagnostic test की बात करें दोस्तों तो एलएफटी, केएफटी, एंडोस्कोपी ये सारे डायग्नोस्टिक टेस्ट में गिने जाते हैं, बट ट्यूबेक्टोमी एक परमानेंट कॉन्ट्रासेप्शन मेथड होता है वुमेन में, ठीक है, तो ये एक प्रोसीजर में आ जाता है। चलिए next question, immediate treatment of chemical burn eye. Immediate treatment क्या होगा केमिकल बर्न आई का, तो ध्यान रखना हमें रनिंग वाटर में या टैप वाटर में कम से कम 15 से लेके 20 मिनट आई को वॉश करना है, ध्यान रखना, ये होता है इमीडिएट ट्रीटमेंट।
Next question, oesophageal atresia and TEF management. तो ध्यान रखना, इसका अगर डायग्नोसिस की बात की जाए तो बेरियम मील एक्सरे उसका कंफर्मेटरी डायग्नोसिस होता है। और जब हम मैनेजमेंट की बात करते हैं तो सिर्फ और सिर्फ सर्जरी, रिसेक्शन और एनास्टोमोसिस हम करते हैं। बट ये भी दो तरह का होता है। अगर फिस्टुला और एट्रेशिया 2.5 सेंटीमीटर से कम होता है तो हम डायरेक्ट सर्जरी करते हैं, रिसेक्शन करते हैं और उसका एनास्टोमोसिस कर देते हैं। बट अगर यही डिस्टेंस जो होता है मोर देन 2.5 सेंटीमीटर हो तो ध्यान रखना एनजी ट्यूब हम पहले इंसर्ट करेंगे, उसके बाद ही सर्जरी पे जाएंगे। ठीक है, चलिए next question, PICC line full form. PICC line की फुल फॉर्म होती है peripherally inserted central catheter. Direct answer था ये। बहुत इजी क्वेश्चन आए हैं दोस्तों इस बार। और ध्यान रखना, हम कट ऑफ की एक वीडियो हम कल लाए हैं और उसके रिलेटेड डिटेल्ड वीडियो भी हम आगे लाएंगे, तो आप हमारे चैनल पर बने रखिए। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो ज़रूर करिएगा। चलिए next question, digoxin is not given when pulse rate below than. Digoxin आप सबको पता है किस चीज़ की मेडिसिन होती है, कितनी पल्स से होती है, 60 बीट पर मिनट से कम में हम डिजॉक्सिन नहीं देते। सबसे बड़ा नर्स का काम ही यही होता है कि डिजॉक्सिन देने से पहले हमें क्या पल्स रेट असेस करना है, चाहे वो बच्चे का हो या बड़े का हो। चलिए next question, priority treatment of diarrhoea. Priority treatment की बात की जाए तो सीधा सीधा इसका आंसर आता है रिहाइड्रेशन, चाहे वो ओरली ORS से हम करें या फिर आईवी फ्लूइड्स देकर करें। सबसे पहला ट्रीटमेंट जो प्रायोरिटी में होता है वो होता है डायरिया का रिहाइड्रेशन, ध्यान रखिएगा। चलिए question number next, control of community disease is under which level of prevention. जब बात आए ना कंट्रोल ऑफ कम्युनिटी डिसीज की, या फिर प्रमोशन, या फिर हेल्थ एजुकेशन प्रोग्राम, या फिर मेंटेनेंस ऑफ हेल्थ, या फिर इम्यूनाइजेशन, ये सभी के सभी किस लेवल के अंडर में आते हैं? ये सभी आते हैं प्राइमरी केयर लेवल के अंडर में। चलिए next question, highest energy provided by. ध्यान रखना हाईएस्ट एनर्जी प्रोवाइडेड बाय होता है लिपिड, मतलब फैट। एक ग्राम में 9 किलो कैलोरीज ये देता है, नाइन के सी एल। ठीक है, ध्यान रखना इस चीज का आप। Next question, memory stores in which part of brain.
देखिए दोस्तों, ये Memory बेस्ड क्वेश्चन है, हमें ऑप्शन पता नहीं होते हैं। हम ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करते हैं कि जितने क्वेश्चन एग्जाम्स में आए हैं हम आपके सामने वो लाएं, जिससे कि आपके डाउट्स क्लियर हो सकें और जो बच्चे आगे एग्ज़ाम आने की तैयारी कर रहे हैं उनकी हेल्प हो सके। तो ठीक है, मेमोरी स्टोर की जब बात की जाए तो इसका आंसर आता है हिपोकैम्पस। हिपोकैम्पस में ही हमारी मेमोरी स्टोर होती है। हिपोकैम्पस क्या होता है? लिम्बिक सिस्टम का एक पार्ट होता है। चलिए next question, collar bone is, collar bone कौन सी होती है? Clavicle bone. और ध्यान रखना, क्लेविकल बोन को ही, कॉलर बोन को ही ब्यूटी बोन से भी जाना जाता है। चलिए next question, lumbar puncture not done in which condition? Lumbar puncture जो होता है हम किस कंडीशन में नहीं करते? इसका सबसे आसान आंसर है इंक्रीज्ड आईसीपी, मतलब इंट्राक्रेनियल प्रेशर जब भी बड़ा होता है तो हम लंबर पंचर नहीं करते हैं। ठीक है, चलिए next question, air bubble in chest tube. ध्यान रखना, जब भी चेस्ट ट्यूब में एयर बबलिंग हो जाए तो इसका सीधा सीधा डायरेक्ट मतलब है कि एयर लीकेज हो रही है आपके आईसीडी में। ठीक है, एयर लीकेज। चलिए next question, bladder sensation occur when urine is above. कि ब्लैडर में सेंसेशन कब होती है कि यूरिन कितने लेवल से अबव हो जाता है? तो इसका आंसर है 350 to 500 ml। ठीक है, ये इसका आंसर है। चलिए child hypothermia sign and symptoms की बात की जाए दोस्तों तो इसमें ध्यान रखना, मैं साइन एंड सिम्टम्स बताता हूँ, उनमें से कोई भी हो और आपने टिक किया हो तो आपका आंसर बिल्कुल ठीक हुआ होगा। स्लो शैलो ब्रीथिंग होती है, ठीक है, बच्चे में जब भी उसको हाइपोथर्मिया होता है। और दूसरा क्या, शिवरिंग होती है। क्यों? शिवरिंग से बॉडी अपना खुद का बॉडी टेम्परेचर बढ़ाने की कोशिश करती है। तीसरा क्या, वीक पल्स होती है, ड्राउजीनेस होती है बच्चे में, मतलब लो एनर्जी हमें दिखती है कि बच्चा काफ़ी ड्राउजी हो रहा है। और आगे चल के लॉस ऑफ कॉन्शियसनेस भी देखने को मिल सकती है। ठीक है बच्चों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए, ये लास्ट क्वेश्चन है, ब्लड ग्रुप नॉट मैच्ड। इसमें जो आंसर था गलत जो था नॉट मैच्ड की बात की जाए तो उसमें ये दे रखा था कि ए बी पॉजिटिव डोनर है और बी पॉजिटिव रेसिपिएंट है। तो ये तो हो ही नहीं सकता, हम सबको पता है कि बी पॉजिटिव, ओ और बी ब्लड ग्रुप वालों से ही रिसीव कर सकते हैं, और A B positive A B को ही डोनेट कर सकता है। ठीक है। अच्छा बच्चों, कुछ बच्चों ने कमेंट किया था कि जो मलेरिया वाला क्वेश्चन हमने फर्स्ट वीडियो में डाला था उसकी जगह डेंगू पूछा गया था, तो चिंता की कोई बात नहीं है। अगर डेंगू भी पूछा गया है तो डेंगू वायरस से होता है। अगर वायरस की बात की जाए तो इसकी फैमिली होती है ग्रुप बी ऑर्बो वायरस फैमिली। ध्यान रखना, ग्रुप बी ऑर्बो वायरस फैमिली। तो अगर डेंगू का क्वेश्चन आया हो और जिन बच्चों ने वायरस पे क्लिक किया हो तो इसका मतलब आपका आंसर हंड्रेड परसेंट करेक्ट है।
लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिएगा जिनको ज़रूरत हो। ठीक है दोस्तों, और ध्यान रखना आपको कोई भी क्वेश्चन या क्वेरी हो तो मैं telegram link का नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उस पर अपने डाउट्स पूछ सकते हैं। ठीक है, धन्यवाद दोस्तों।